नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए video में। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं T eight hundred ultra smart watch के बारे में कि आप अपने smart watch को अपने फोन के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे, ब्लूटूथ के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस video में बताऊंगा कि कॉलिंग सेटिंग आप कैसे यूज कर सकते हैं, यहाँ पे अपना फोटो कैसे लगा सकते हैं, टाइम सेटिंग के बारे में और भी बहुत सारे सेटिंग्स के बारे में इस video में आपको बताया हूँ एक एक करके। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा और video पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स video को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो बात करें फ्रेंड्स इसको कनेक्ट करने की, तो ये दो तरीके से कनेक्ट होता है। एक तो डायरेक्टली आपके ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएगा, दूसरा ऐप से कनेक्ट होगा। तो ऐप का क्यूआर कोड भी आपको smart watch में ही मिल जाएगा। तो मैं आगे बताऊंगा कि कैसे कनेक्ट करना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा तो दो सिंबल आपको दिख रहे होंगे, वो दोनों क्रॉस के निशान यहाँ पे लगे हुए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे कोई सा भी कनेक्ट नहीं है। डायरेक्टली भी कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ब्लूटूथ से ऑन करना पड़ेगा, ब्लूटूथ कॉल is on. तो डायरेक्टली जब आप ऑन करेंगे, कनेक्ट करेंगे अपने ब्लूटूथ से, तो आप कॉलिंग फीचर का और म्यूजिक का दो ही फीचर्स का यूज कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स जब आप ऐप से कनेक्ट करेंगे तो सारे सेटिंग्स, व्हाट्सएप मैसेज, फोटो आपको कैसे लगाना है, सब कुछ यहाँ पे यूज कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हमने ब्लूटूथ को ऑन कर लिया है और मोबाइल में हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे इसको डायरेक्टली अपने ब्लूटूथ से। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए इसको डायरेक्टली हम ब्लूटूथ से कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको हम ब्लूटूथ को खोल लेते हैं। तो जैसे ही हम ब्लूटूथ को खोलेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिएगा कि जो है आपका डिवाइस सर्च में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों ही सर्च में आ रहा है, ऐप से कनेक्ट करने के लिए भी सर्च में आ रहा है और यहाँ पे डायरेक्टली कनेक्ट करने के लिए आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे app needed use use this device, तो यहाँ पे हमको ऐप का जरूरत पड़ेगा डिवाइस को यूज करने के लिए। लेकिन यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली जो है अपेयर हो जाएगा। अपेयर होने के लिए तो ये भी हो जाएगा, लेकिन वर्क नहीं करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम इसको अपेयर कर लेंगे। सबसे पहले जैसे ही हम यहाँ पे अपेयर करेंगे तो आपको चेक कर लेना है सेटिंग पे यहाँ पे क्लिक करके कि ऑडियो का और कॉल का दोनों ऑप्शन यहाँ पे ऑन है कि नहीं है। अगर ऑन नहीं होगा तो कर लीजिएगा, नहीं तो कॉलिंग का यहाँ पे आप ऑडियो नहीं सुन पाएंगे और यहाँ पे आपको दिक्कत आ सकती है। तो ये आप चेक कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने डायरेक्टली यहाँ पे जैसे ही कनेक्ट किया तो देखिएगा कि आपका जो है यहाँ पे एक जो यहाँ पे म्यूजिक का जो शो कर रहा था वो यहाँ पे हट गया है क्रश का निशान, लेकिन अभी ऐप का जो है वो नहीं हटा है। हमको ऐप से भी कनेक्ट करना पड़ेगा। तो ऐप को कैसे डाउनलोड करना है आगे मैं चलिए video में बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपना सेटिंग यहाँ पे खोल लेना है। तो कुछ इस तरीके से आपको आगे जाके और यहाँ पे आपको सेटिंग मिल जाएगी, तो सेटिंग में आपको चले जाना है, या फिर क्यूआर कोड का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो सिंपली आपको क्यूआर कोड पे क्लिक कीजिएगा तो आपका क्यूआर कोड यहाँ पे दिख जाएगा। ठीक है, सेटिंग में भी दिख जाएगा और यहाँ भी दिख जाएगा। तो कहीं से भी आप क्यूआर कोड को निकाल लीजिएगा। क्यूआर कोड निकालने का एक और तरीका है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा, click the scan to download पे, तो यहाँ पे आपको क्यूआर कोड मिल जाएगा। ठीक है, तो क्यूआर कोड को सिंपली आपको कैसे स्कैन करना है, अपना क्रोम ब्राउजर को खोलना है। ठीक है, क्रोम ब्राउजर खोलने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक कैमरे का लोगो, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना है कैमरे के लोगो पे। उसके बाद कुछ इस तरीके से आपको इसको स्कैन कर लेना है यहाँ पे।
ठीक है फ्रेंड्स, अब जैसे ही स्कैन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी और तो यहाँ पे लिखा हुआ फ्रेंड्स मिल जाएगा tap shutter button to open website. तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप फ्रेंड्स सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे जो है hiwatch_pro ऐप है वो यहाँ पे खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख जाएंगे। एक तो आप अगर एप्पल यूजर हैं तो एप्पल स्टोर से डाउनलोड कीजिएगा, अगर आप एंड्रॉयड यूजर हैं तो यहाँ पे गूगल प्ले का भी ऑप्शन मिल रहा है, गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं या आप डायरेक्टली भी डाउनलोड कर सकते हैं, सर्विस डाउनलोड का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो हम यहाँ पे एंड्रॉयड यूजर हैं तो हम यहाँ पे प्ले स्टोर पे सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे हम फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको लेके चला जाएगा गूगल प्ले स्टोर पे। तो यहाँ पे देखिए जो hiwatch_pro ऐप है हमने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो। तो सिंपली फ्रेंड्स हम इसको ओपन करेंगे। तो हम जैसे ही फ्रेंड्स ऐप को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे बोल रहा है कि नोटिफिकेशन को आप अलाउ कर दीजिए, तो हम यहाँ पे इसको don't allow करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि हम अगर अलाउ कर देंगे तो यहाँ पे ऊपर पॉपअप शो करता रहेगा तो अच्छा नहीं लगता है, हमेशा के लिए शो करता रहेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिएगा कि यूजर प्रोटोकॉल का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको इसको एग्री कर देना है। कर देने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स परमिशन स्टेटमेंट यहाँ पे आपको शो करेगा। ठीक है, तो एसएमएस का और कॉल लॉग का अदर्स का सबको आपको परमिशन यहाँ पे देना पड़ेगा। तो सिंपली आप यहाँ पे एग्री कर दीजिएगा इसको। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स आप देखिएगा कि आपका लोकेशन यहाँ पे मांगा जा रहा है, तो लोकेशन को भी आपको अलाउ कर देना है। कर देने के बाद फ्रेंड्स आपका जो ऐप है ओपन हो जाएगा। अब बात ये कि इसको कनेक्ट कैसे करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखिए चार ऑप्शन नीचे शो कर रहे हैं। तो होम पे आपको सारा कुछ यहाँ पे दिखाएगा, जो आपने स्टेप्स चले हैं, यहाँ पे डेस्टिनेशन जो आपने कितना किलोमीटर चला है, कैलोरीज आपने कितने बर्न किए हैं, ठीक है, यहाँ पे टारगेट आपका शो करेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो बीपी मॉनिटर है, यहाँ पे आप स्लीपिंग जो ट्रैक करेगा, जिस हिसाब से आपका सब कुछ यहाँ पे शो करेगा। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेट का ऑप्शन मिल जाता है, तो सारी सेटिंग्स फ्रेंड्स आपको इसी में मिल जाएगी। ऊपर देखिएगा तो यहाँ पे अभी जो वॉच है हमारा डिस्कनेक्टेड शो कर रहा है, डिवाइस डिस्कनेक्टेड। ठीक है, तो अभी इसको हम कनेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मिशन का आपको सेटिंग आ जाता है, तो यहाँ पे आप जो वॉकिंग कर रहा है, रनिंग कर रहे हैं, बाइकिंग कर रहे हैं, तो यहाँ से आप स्टार्ट करके उसको ट्रैक कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे माइन का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप फ्रेंड्स आप अपना स्टेप्स देख सकते हैं, किलोमीटर देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ से अपना यूजर प्रोफाइल फीडबैक दे सकते हैं, अबाउट ऐप के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ से इसको आप लॉगिन भी कर सकते हैं, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तो हम लॉगिन नहीं करेंगे। सिंपली हमको ज़रूरत कहाँ है, तो हमको सेट पे हम सिंपली क्लिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, सेट में ही हमारी सारी सेटिंग्स शो करेंगी, कनेक्ट होगा, हम यहाँ से फोटो लगा पाएंगे। सेट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, byte device to explain more feature का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे निर्भय डिवाइस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ये आपको पहले भी मिल सकता है, तो इसको आप don't allow मत कीजिएगा, इसको अलाउ ही करना है। पहले ही आपको मिल सकता है, जब आप सारे परमिशंस ऑन कर रहे थे तभी भी आपको ये मिल सकता है। फ्रेंड्स आप इस बात का ध्यान रखिएगा, ये जो निर्भय डिवाइस का ऑप्शन है इसको आपको सिंपली अलाउ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स ये बोल रहा है कि आप अपना लोकेशन ऑन कर दीजिए, तो ओके पे क्लिक करेंगे तो हम चले जाएंगे लोकेशन पे।
लोकेशन को हमने ऑन कर लिया है यहाँ से, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फिर से दोबारा हमको इसी पे क्लिक करना है, तो हमारा जो स्कैन है स्टार्ट हो गया है फ्रेंड्स, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो आपका smart watch का नाम है t800 ultra, तो यहाँ पे शो होने लग गया है। तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ट्राई टू कनेक्ट, तो यहाँ पे फ्रेंड्स ब्लूटूथ बेस कनेक्शन होगा, फिर टाइम सेटिंग होगी। जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे तो टाइम अपने आप इसकी सही हो जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें भी टाइम सेटिंग का आपको ऑप्शन मिल जाता है। टाइम सेटिंग के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाता है टाइम सेट, डेट सेट का ऑप्शन। यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं, आपके smart watch में भी मिल जाएगा। लेकिन आप कनेक्ट करेंगे तो डायरेक्टली भी यहाँ पे टाइम सेटिंग इसकी हो जाती है, तो आपको इस बारे में सोचने की जरूरत नहीं है कि हमारा टाइम सेट कैसे करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो गया है t800 ultra smart watch जो है हमारा कनेक्शन यहाँ पे सक्सेसफुल कनेक्ट हो गया है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी सेटिंग की। यहाँ पे आपको मिल जाता है ब्राइटनेस कंट्रोल का ऑप्शन, तो इसको ऑन कर दीजिएगा तो जब आप वॉच का मूवमेंट करेगा, हाथ का मूवमेंट कीजिएगा कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पे लाइट अपने आप आ जाएगी। यहाँ पे आप इसकी टाइमिंग भी देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अलार्म मिल जाता है, तो यहाँ पे आप अलार्म भी लगा सकते हैं, ऊपर प्लस पे क्लिक करके और आसानी से अलार्म भी लगा पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सिडेंटरी का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप कितना देर बैठना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे यहाँ पे ऑन कीजिएगा तो यहाँ पे टाइमिंग शो करने लग जाएगी। तो आप अगर ऑफिस को वर्क करते हैं या फिर कंप्यूटर पर ज़्यादा वर्क करते हैं तो यहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं कि आपको अलर्ट करता रहेगा कि आप इतना देर बैठ चुके हैं, आप उठ जाए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फाइंड डिवाइस का ऑप्शन मिलता है, तो आप smart watch से फोन को और फोन से smart watch को यहाँ से ढूंढ सकते हैं। इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये वाइब्रेट करने लग जाएगा आपका smart watch. जब आप smart watch में फाइंड डिवाइस खोलिएगा तो आपका मोबाइल वाइब्रेट करने लग जाएगा और आवाज़ भी आने लग जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे रिमोट शटर का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप फोटो ले सकते हैं। इसको आपको अलाउ करना पड़ेगा यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है, तो आप जो कैमरा खुल जाएगा आपका, यहाँ से आप फोटो आसानी से ले पाएंगे। देखिए 1 2 3 चलेगा और आपका फोटो यहाँ पे कैप्चर हो गया है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे मैसेज प्रेस का ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो इसमें आपको सारे whatsapp के मैसेज, fecebook के मैसेज आपको ऑन करने पड़ेंगे। कॉल रिमाइंडर का सबसे ऊपर यह ऑन है। मैसेज को ऑन करने के लिए सिंपली आपको इसको अलाउ कर देना। तो यहाँ पे अलाउ कर देने के बाद फ्रेंड्स जो आपके मोबाइल पे मैसेज आएगा वो आपके smart watch में शो करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे आप fecebook को, ट्विटर का, whatsapp का, इंस्टाग्राम का ऑन कर सकते हैं। तो जैसे ही फ्रेंड्स हम यहाँ पे whatsapp पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि आपको परमिशन देना पड़ेगा नोटिफिकेशन का, तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है और नोटिफिकेशन एक्सेस में हम चले आएंगे। तो hiwatch_pro हम यूज कर रहे हैं तो इसका हमको यहाँ पे ऑन कर देना। ऑन पे जैसे हम क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अलाउ कर देना है। उसके बाद ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद फ्रेंड्स आप आसानी से ऑन कर पाएंगे, whatsapp का यहाँ पे ऑन कर पाएंगे, fecebook का ऑन कर पाएंगे। तो यहाँ पे सेट सक्सेसफुल का आपको लिखा हुआ भी मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरीके से फ्रेंड्स आप whatsapp का जो मैसेज है अपने smart watch पे ले सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट सेव करने के लिए यहाँ पे प्लस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम और नंबर डालना है और यहाँ पे आपका सेव हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आप चले जाइएगा अंदर, चले जाइएगा, अलाउ कर दीजिएगा कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पे चले जाइएगा अंदर, आपके सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे शो करने लग जाएंगे। उसके बाद आसानी से आप यहाँ से सेट कर पाएंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप कमेंट करके मेरे को बताइएगा, मैं इसके ऊपर डिटेल वीडियो बना दूंगा, तो आप आसानी से कर पाएंगे अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हमको अपना फोटो लगाने का ऑप्शन मिल जाता है डायल सेटिंग का। तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने बहुत सारे वॉच फेसेस यहाँ पे खुल के आ जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिएगा कि हॉलीडेज डायल्स, यहाँ पे कार्टून, हॉट और मैकेनिकल डायल्स मिल जाएंगे, स्पेस वाले मिल जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपको लगाना कैसे है। जैसे आपको वॉच फेस चेंज करना है, जैसे इसको लगाना है, ठीक है, तो जैसे ही आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पे लोडिंग लेगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा गॉट इट का ऑप्शन। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़ा देर लोडिंग लेगा, उसके बाद यहाँ पे आपको गॉट इट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आपको गॉट इट पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप गॉट इट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे प्रोसेसिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ही देर में जो ये वॉच फेस है आपके smart watch में शो करने लग जाएगा। तो यहाँ पे वो अपडेट सक्सेसफुल हो गया है और इस तरीके से जो है आपका ऑन होके ऑफ हो जाएगा आपका smart watch. जो वॉच फेस हमने चेंज किया यहाँ पे शो करने लग गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप कोई सा भी वॉच फेस यहाँ से चेंज कर पाएंगे। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि आप अपना फोटो यहाँ पे कैसे लगा सकते हैं। तो सबसे नीचे आपको चले जाना है, यहाँ पे सबसे नीचे आपको मिल जाएगा कस्टम डायल का ऑप्शन। तो ठीक है, तो इस पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद तो यहाँ से फ्रेंड्स आपको कोई सा भी वॉच फेस यहाँ से चूज कर लेना है। तो मैं यहाँ पे ये सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट इमेज पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। ठीक है, अगर आप इस वॉच फेस को भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। टाइम यहाँ पे कैसे शो करेगा, तो यहाँ पे आपको टाइम को कुछ इस तरीके से सेट करना है कि आपको कहाँ नीचे दिखाना है, ऊपर दिखाना है, टाइम को कहाँ रखना है, तो अपने हिसाब से यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इस इमेज को ही लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे इंस्टॉल कीजिएगा, तो यही इमेज यहाँ पे शो करने लग जाएगा आपके smart watch में। लेकिन हमें यहाँ पे अपना फोटो लगाना है तो सिलेक्ट इमेज पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप सिलेक्ट इमेज पे क्लिक कीजिएगा तो आपकी गैलरी जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो आपको गैलरी में से कोई सा भी एक फोटो आपको चूज कर लेना है। जैसे फ्रेंड्स ये फोटो मैं यहाँ से चूज कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये फोटो हमने चूज कर लिया है और यहाँ पे आप फोटो को एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से आप एडजस्ट कर लीजिएगा इसको अपने हिसाब से। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि यहाँ सिंपली टिक पे टिक कर लेना है। तो यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे शो करने लग जाएगा कि कुछ इस तरीके से आपका फोटो दिखेगा। उसके बाद टाइमिंग को आप कुछ इस तरीके से सही कर सकते हैं, अपने हिसाब से लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे सब कुछ सही करने के बाद आपको क्या करना है कि इंस्टॉल पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इंस्टॉल पे क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे गॉट इट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सिंपली गॉट इट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो है इंस्टॉलेशन आपका शुरू हो जाएगा। कुछ ही समय में जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा तो आपका जो ये फोटो है आपके smart watch में शो करने लग जाएगा।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स अपडेट सक्सेसफुल हमारा हो गया है, ठीक है। और कुछ इस तरीके से जो आपका फोटो है आपके smart watch में यहाँ पे शो करेगा, आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो आप अपना फोटो भी कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगा पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें अगली सेटिंग की, तो यहाँ पे रीसेट डिवाइस का और रिमूव का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो यहाँ से फ्रेंड्स आप अपने smart watch को रीसेट कर पाएंगे, रिमूव कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे तीन और सेटिंग्स हमको मिल जाती है, तो इसका यूज हमें नहीं करना है, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। फ्रेंड्स आपको कोई भी दिक्कत आ रही हो इस video के बाद भी आपके smart watch में सेटिंग करने में, तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा, चाहे वीडियो बना के बता दूं या फिर कमेंट का रिप्लाई करके, ठीक है। आपका प्रॉब्लम जरूर सॉल्व करूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।